अरे आईए डॉप्टर साहब मेरा भाई चिन्नू बहुत बिमार है ये तो साला खुद बिमार लगता है मेरा इलाज क्या खा करेगा अरे ये साला तो फ्री फड में बेज़ज़ती कर रहा है मैं तो जा रहा हूं यहां से मुझे नहीं कर तुम्हारा कोई इलाज इलाज अरे बत्तमीच ऐसे नहीं बोलते चलो अभी क्या भी डॉक्टर साहब को सारी बोलो अरे सोरी सोरी डॉक्टर साहब दलती हो गई अरे यार अरे सॉरी सॉरी डाक्तर साब मेरा मतलब कर दो बच्चे को मा आप क्या बच्चे की जान लोगे अरे आप तुम भी हमार मज़े ले रहे हो अरे डाक्तर साब आप क्या मेरी साली लगते हो जो आपकी मज़ा लोगा बात करते हो अरे भाई जीजा साली का मजाग खतम हो गया हो तो अब मेरा इलाज भी हो जाए लगे हो कबसे बातों में अच्छा बेटा बीमारी में तुझे मजाग सूच रहा है अरे एक बार तू ठीक हो जा फिर बताता हो तुझे अरे भाई इसे तो बहुत जादा बुखा लगता है लगता है इसे सूई लगानी ही पड़ेगी अरे मैं तो मर गया रहे अरे इस डॉक्टर ने तो बेस वाला इंजेशन लगा दिया मुझे अरे मर गया रहे अरे डॉक्टर तुने ये भाई का हाल क्या कर दिया अरे अरे इसके शरीर का कलर के से चेंज हो गया मैंने तो बुखार वाला इंजेशन दिया था इसे अरे भाई मुन्नू इसने मेरा क्या हाल कर दिया भाई तुम इस डॉक्टर अंकल को मत छोड़ना इसके उपर एफायार दर्च कर देना इसे जेल में ही सड़वा देना अरे नहीं नहीं भाई मैं तुम्हारे आगे हाथ जोड़ता हूँ ऐसा बिल्कुल भी मत करना अरे सुनो डाक्टर अगर जेल में नहीं जाना जाते हो तो इसकी जो हालत तुमने की है इसको सुदारने में चोबी खर्चा होँगा वो सब तुम दोंगे समझे हाँ नहीं तो जेल का हलवा खाने के लिए तैयार हो जाओ डाक्टर अंकल अरे गवार चुनो वहाँ हलवा नहीं होता केवल हवा हवा होती है हाँ हाँ वही वही हवा हवा अरे ये लो मुन्नो पेसे मुझे जेल नहीं जाना मैं जा रहा हूँ केसे लगी तेरे भाई केकटिंग हाँ अरे डाक्टर को उल्लू बनाया बहुत मचाया हुआ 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 हुआ